विजयपुर के सम्मानित व गरीबों के मसीहा माने जाने वाले भाजपा कार्यकर्ता के भाई गुड्डू चौबे उर्फ संतोष चौबे जी का मर्डर कर दिया गया। हमारे संवाददाता को मिली जानकारी के अनुसार बताया गया कि संतोष चौबे का मिर्जापुर में निजी मकान है, जहां वो अपने परिवार के साथ रहते थे। वह प्रतिदिन की तरह शुक्रवार की शाम को अपने गांव विजयापुर जा रहे थे कि रास्ते में किसी ने उनकी हत्या कर दी और शव को अष्टभुजा के सीताकुंड के पास फेंककर हत्यारोपी फरार हो गए। सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव की पहचान करवाकर कब्जे में लिया और पोस्टमार्टम के लिए भेजा। परिवार वालों को सूचना मिलते ही घर में कोहराम मच गया। पोस्टमार्टम के बाद शव को परिवार को सौंप दिया गया। तो हत्या का खुलासा न होने की वजह से लोगों में आक्रोश देखने को मिला। मिर्जापुर से प्रयागराज मार्ग गैपुरा चौराहे पर लोगों ने शव को रखकर तीन घंटे जाम लगा दिया। लोगों ने मांग रखी कि हत्यारोपियों को जल्द से जल्द पकड़ के सलाखों के पीछे डाला जाए और हत्या का कारण स्पष्ट करवाया जाए। गैपुरा की प्रशासन और कोतवाली प्रशासन जाम हटाने में लगी रही। लोग नहीं माने। लोगों ने कहा कि जब तक डीएम और एसपी नहीं आएंगे तब तक जाम समाप्त नहीं किया जाएगा। तब जाम हटवाने पहुंचे एसडीएम नगर विधायक अपना दल से अध्यक्ष आशीष पटेल, नगर पालिका परिषद के मनोज जायसवाल ने लोगों की मांग को लेकर आश्वासन दिया कि उनके कोटे की दुकान, उनकी पत्नी के नाम किसान योजना का लाभ, एलआईसी जीवन बीमा का लाभ, दो रिवॉल्वर लाइसेंस उनके बेटे के नाम व दो पुलिस कर्मी कुछ समय के लिए उनके घर पे तैनात रहेंगे और शासन से परिवार को आर्थिक मुआवजा दिलाने की मांग और हत्यारोपियों को पकड़कर बहत्तर घंटे के अंदर घटना का सही खुलासा किया जाएगा। लेकिन वहां मौजूद लोगों ने डीएम और एसपी के जाने तक अड़े रहे और डीएम एसपी के जाने के बाद ही जाम को समाप्त किया गया। डीएम एवं एसपी जी ने कहा शासन के परिवार को आर्थिक मदद दिलाया जाएगा तथा हत्यारोपियों को जल्द से जल्द पकड़ने का आश्वासन दिया। तब जाकर लोगों ने जाम समाप्त किया। मिर्जापुर से सूरज कुमार की रिपोर्ट, SAMACHar INDIA NEWS, मिर्जापुर।